नमस्कार दोस्तों, मैं ashish antil. लोगों को ऐसा लगता है कि नरेंद्र मोदी एक शपथ लेंगे, लेकिन एक नहीं, वो चार चार शपथ लेंगे। इनफैक्ट जो भी मंत्री अभी बनने वाले हैं वो चार शपथ लेते हैं। इस पूरे सीक्वेंस को समझना कैसे? सबसे पहले इलेक्शन लड़ने से पहले, जब इलेक्शन के लिए ये फॉर्म भरते हैं, नामांकन पत्र को भरते हैं, एक उसकी शपथ होती है। किसके सामने? इलेक्शन कमीशन के किसी अधिकारी के सामने या कमिश्नर के सामने या फिर कोई प्रिसाइडिंग ऑफिसर, चाहे वो तहसीलदार हो, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हो या कोई भी हो, जिसको इलेक्शन कमीशन ने वो पावर दे रखी है, उसके सामने शपथ ली जाती है। हालांकि प्रॉपर ऐसे हाथ रखकर शपथ नहीं होती, वो लिखित में होता है कि मैं शपथ लेता हूं कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी सही है, अगर गलत मिले तो मेरा नामांकन, मेरा फॉर्म, मेरा कैंडिडेचर खत्म कर दिया जाए। इसलिए कई बार आपने देखा होगा बहुत सारे लोग फॉर्म भरते हैं लेकिन ज्यादातर लोगों के नाम रिजेक्ट हो जाते हैं। तो पहली शपथ इलेक्शन कमीशन के सामने होती है। दूसरी, अगर वो इलेक्शन जीत जाते हैं, जैसे मोदी अब जीत गए, तो अब मोदी प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। दूसरी शपथ प्रधानमंत्री पद की, एक मंत्री पद की शपथ, जिसमें वो कहेंगे मैं संविधान के प्रति सच्ची निष्ठा श्रद्धा रखूंगा, इस तरीके से जो राष्ट्रपति दिलाएंगे। और जैसी ये वाली शपथ खत्म होगी, तुरंत के तुरंत नरेंद्र मोदी दोबारा बोलेंगे मैं नरेंद्र मोदी। अब लोग सोचेंगे दूसरी शपथ कौन सी है, हालांकि दूसरी नहीं है, तीसरी शपथ हो गई है। राष्ट्रपति के सामने खड़े खड़े दो लगातार शपथ, ये दूसरी जो होगी वो गोपनीयता की शपथ होती है, ओथ ऑफ सीक्रेसी। मतलब मोदी ये कहेंगे कि मेरे द्वारा, मेरे पास कोई भी जानकारी आएगी, जब तक वो अनिवार्य ना हो मैं वो किसी के साथ शेयर नहीं करूंगा। जैसा आपको पता होगा, क्या आपको लगता है नरेंद्र मोदी को यह नहीं पता कि भारत में कितने परमाणु बम है? या बहुत ही सेंसिटिव इंफॉर्मेशन प्रधानमंत्री को पता होगी नहीं होगी? बिल्कुल होगी। तो वो गोपनीयता की शपथ लेते हैं। और अगर कल को उन्होंने ये एक प्रकार से शपथ तोड़ दी, मान लो उन्होंने बता दिया कि हमारे रो के जासूस कहां कहां फैले हुए हैं, गोपनीयता की शपथ को तोड़ दिया, तो उनको इस्तीफा देना पड़ सकता है। तो ये तीन शपथ। उसके बाद लोकसभा को बुलाया जाएगा, सभी के सभी जो अभी लोग जीते हैं, 543 लोग जीते हैं, वो सभी लोकसभा में आएंगे और एक एक करके सभी के सभी एमपी पद की शपथ लेंगे। एमपी पद की, जिसमें नरेंद्र मोदी वाराणसी से क्योंकि एमपी बने हैं तो वाराणसी से वो शपथ लेंगे। तो कोई भी मंत्री जो होता है, मंत्री, वो चार चार शपथ लेते हैं, पहले इलेक्शन लड़ने से पहले, और बाकी तीन शपथ राष्ट्रपति के सामने। एक मंत्री पद की, चाहे वो शिक्षा मंत्री हो, विदेश मंत्री हो, रक्षा मंत्री हो, कोई भी मंत्री हो। नेक्स्ट, गोपनीयता की, मेरे सामने कोई भी मामला आएगा, जब तक जरूरत ना हो मैं किसी के सामने शेयर नहीं करूंगा, शपथ यहां पर लिखी भी हुई है, गोपनीयता की शपथ। और उसके बाद एमपी पद की शपथ। अब जैसे राहुल गांधी है, वो मंत्री तो नहीं है, तो वो दो शपथ लेंगे, एक इलेक्शन से पहले और एक लोकसभा के मेंबर बनने की शपथ, ये दो। तो मंत्री चाहे कोई भी हो, चार, और अगर सिर्फ आप एमपी हो तो दो शपथ। लोग सोचते हैं केवल एक बार शपथ होती होगी, ऐसा नहीं होता है। उम्मीद करता हूं यह बात आपको समझ में आई होगी। बाकी ऐसी और जानकारी लेकर आऊंगा, फिर आऊंगा, जरूर आऊंगा। नमस्कार।